हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप? तो आज की वीडियो जो है सेमेस्टर वन के लिए है bcom. bcom सेमेस्टर वन के अंदर मैं आज सिर्फ इस वीडियो के अंदर डिस्कस करने वाला हूं आपसे फाइनेंशियल अकाउंटिंग के सिलेबस के बारे में। सर ये जो वीडियो है बेसिकली चाहे बच्चा bcom में हो, चाहे बच्चा बीबीए में हो, चाहे बच्चा बीएफआईए में हो, इन सभी के लिए हेल्पफुल रहने वाला, du का चाहे कोई भी यूनिवर्सिटी का हो, ठीक है। और मैं जो सिलेबस अभी डिस्कस करूंगा प्योरली du के अकॉर्डिंग करूंगा। कुछ इसमें चैप्टर एड ऑन होते हैं, मैं लास्ट में डिस्कस कर लूंगा। सर सिलेबस क्या है, ये पूरा जो du ने लिखा हुआ है सिलेबस मैंने एज it is पांच यूनिट में रखा हुआ है इन सिलेबस को, ठीक है ना। मैं बारी बारी करके एक बार बता देता हूँ क्या क्या चैप्टर बताया जा रहा है इसमें। पहला यूनिट है हमारा पूरा का पूरा थ्योरेटिकल, इसमें सिर्फ और सिर्फ थ्योरी के बारे में चर्चा की गई है। सर क्या थ्योरी है इसके अंदर, आपने कभी ना कभी अकाउंट्स में अगर पढ़ा हुआ है, अगर आप साइंस बैकग्राउंड के हो तो आपके लिए सारी चीजें नहीं है, अगर आप कॉमर्स बैकग्राउंड की है तो आप सही पढ़ रखा होगा। इलेवेंथ में आपके जो थे प्रिंसिपल्स थे, अजम्पशन थे, जैसे बिजनेस एंटिटी हो गया, प्रूडेंस प्रिंसिपल हो गया, फुल डिस्क्लोजर हो गया, वही सारी यहाँ पे थ्योरी आ जाती है, थोड़ा सा एडवांस लेवल भी आ जाता है। अब अगला यूनिट जो है सेकेंड यूनिट, और ये यूनिट जो रहता है, अभी मैं मार्क्स की भी बात कर लूंगा। अगला यूनिट है business income accounting property plant. इसके अंदर आपके बेसिकली दो चैप्टर है, जो ये आप देख रहे हो ना, प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट, काफी बच्चों को पता ही नहीं होता क्योंकि न्यूज सुना है, एक वैल्यूएशन ऑफ इन्वेंट्री। तो सर इसके अंदर ना दो चैप्टर हैं बेसिकली, एक है property plant equipment that is depreciation, और इन्वेंट्री एक अलग ही चैप्टर है हमारा। ये दो चैप्टर पढ़ेंगे हम इसमें सर। लेकिन हाँ, जो ग्यारहवीं में डेप्रिसिएशन पढ़ा था उससे एडवांस होने वाला है। इन्वेंट्री आपने आज से पहले नहीं पढ़ा तो वो पढ़ना है हमें, ठीक है। तो दो दूसरा यूनिट हमारा हो जाता है। थर्ड यूनिट है financial statement sole proprietorship and non proprietorship. Financial statement sole proprietorship सभी बच्चों ने पढ़ा हुआ है सर, ये ग्यारहवीं क्लास में जो पढ़ा था एग्जैक्टली वही है, बस इसके अंदर और एडवांस एडजस्टमेंट जीएसटी वगैरह एड ऑन हो जाना है। नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन बिल्कुल आपने पहले नहीं पढ़ा था, पुराने बच्चे पढ़ा करते थे लेकिन आपके सिलेबस में से काट दिया गया था। तो नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन जो है ये हमारा होता है जो बिजनेस प्रॉफिट नहीं करते उसके फाइनेंशियल स्टेटमेंट कैसे बनाए। तो ये यूनिट नंबर हमारा आ जाता है तीन, ठीक है। यूनिट नंबर चार काफी इंपॉर्टेंट रहता है, पच्चीस नंबर का रहता है। इसके अंदर अकाउंटिंग फॉर इनलैंड ब्रांच तीन चैप्टर को मिलाया गया है, डिपार्टमेंट चैप्टर और लीज चैप्टर, यहाँ तीन चैप्टर है, ठीक है ना। इस वाले में दो चैप्टर था, इस वाले में दो, तो दो और दो चार, और चार तीन यहाँ पे चैप्टर हो गए। सर कंप्यूटराइज अकाउंटिंग रेगुलर वाले बच्चों के लिए ज्यादा बेनिफिशियल रहता है। एसओएल के अंदर भी इससे छोटे मोटे से क्वेश्चन पूछे जाते हैं जो कि टेन ईयर के अंदर डले हुए हैं, वो पढ़ के आप जा सकते हो, ठीक है। अब बात कर लेते हैं सर सभी यूनिट को किस मार्क्स वाइज बांटे गए हैं, मार्क्स वाइज क्या क्या बांटा गया है, पूरे डिटेल में देख लेते हैं। सर सभी यूनिट को जो बांटा गया है कुछ इस कैटेगरी में बांटा गया। देखिए फर्स्ट यूनिट आपका जो कि थ्योरेटिकल यूनिट मैंने बोला था, du कहता है कि भाई साहब हम इसमें से पंद्रह नंबर के सवाल पूछेंगे थ्योरी के।
सही बात है भाई, पंद्रह नंबर के आपके इसमें से सवाल आएंगे। पेपर आपका सौ मार्क्स का आने वाला है, नब्बे सौ कुछ भी रेशियो देते हैं, इंटरनल वगैरह भी होता है। बिजनेस अकाउंटिंग एंड प्रॉपर्टी यानी जो दो, दो चैप्टर इसके अंदर इंक्लूडेड थे वो कहते हैं बीस नंबर का यूनिट होगा। सर जो तीसरा है वो भी बीस नंबर का होगा। यहाँ पे दो चैप्टर कौन सा था सर? एक आपका डेप्रीशिएशन था और एक इन्वेंट्री था, ठीक है। तो सर बीस नंबर का होगा तो ऐसा हो सकता है कि बीस नंबर का इन्वेंट्री आ जाए या पंद्रह का डेप्रीशिएशन, पांच का इन्वेंट्री, कुछ भी रेशियो रखें। हम यहाँ पे हंड्रेड परसेंट श्योरिटी नहीं कहते, कह सकते, लेकिन हाँ हंड्रेड परसेंट ये जरूर श्योर है दोनों में से क्वेश्चन पूछा जाता है। यहाँ पे भी दो चैप्टर आ जाता है, एक आ जाता है फाइनल अकाउंट और एक आ जाता है हमारा नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन एनपीओ, ठीक है ना। एक फाइनल अकाउंट आ गया, एक एन नॉन प्रॉफिट, ये भी बीस का है। सबसे महंगा यूनिट ये है, यहाँ पे तीन चैप्टर आ जाता है हमारा, ब्रांच, लीज। लीज बेसिकली ना हमारे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स है जिसको हमें पढ़ना होता है, लेकिन ये चैप्टर बना के करा हुआ है क्योंकि इसमें कुछ प्रैक्टिकल क्वेश्चन है इसलिए इसमें डाल दिया गया। लास्ट कंप्यूटर का बीस नंबर का, तो ये तो आप मान के चलो आपके लिए फ्री का नंबर है, लेकिन इंटरनल ये पूरे सौ का है, पेपर आपका नब्बे का आएगा, तो कंप्यूटर का पेपर मान के चलो ना आपका दस नंबर का ही क्वेश्चन पूछा जाएगा, ज्यादा बड़ा नहीं आएगा क्योंकि इंटरनल में ही मान के चलेंगे। हमारा जो एसओएल का क्वेश्चन पेपर लास्ट टाइम का आया था वो आया था नाइन्टी का, और रेगुलर का भी आया था सर नाइन्टी का, नाइन्टी का। बाकी टेन मार्क्स के ना उन्होंने इंटरनल वगैरह जो लिए थे वो है। एक वीडियो मैं बना दूंगा इंटरनल क्या होता है, कैसे du का क्या प्रोसीजर है टोटल मिला के, ठीक है। आगे आ जाते हैं सर, जो इस सिलेबस को हम पढ़ेंगे, यानी मैंने क्या करा हुआ है, बड़ा बेसिक सा और सिंपल सा एक सिलेबस बना दिया है जिससे कि बच्चों को पढ़ने में दिक्कत ना हो, क्योंकि चैप्टर वाइज समझ में आता है, यूनिट वाइज ना कई बार बच्चे भटक जाते हैं। तो चैप्टर टोटल हमने इसको ग्यारह चैप्टर में डिवाइड किया है। जैसे पहला चैप्टर थ्योरेटिकल हो गया, दूसरा चैप्टर डेप्रीशिएशन और इन्वेंट्री, ये यूनिट नंबर एक तरीके से याद हो तो आपको टू है, और ये यूनिट नंबर वन। इसके बाद फाइनल अकाउंट पढ़ेंगे और फिर हम नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन, ये यूनिट नंबर थ्री था। इसके बाद ब्रांच डिपार्टमेंटल लीज, ये यूनिट नंबर कौन सा था सर, फोर था। इसके बाद ये यूनिट नंबर कौन सा था, फाइव था। तो इस चैप-, इस तरीके से हमने इसको चैप्टर में डिवाइड कर दिया है। कौन सा चैप्टर कितने मार्क्स का आता है, क्या ऑप्शन आता है, तो जैसे जैसे हम चैप्टर स्टार्ट करेंगे ना तो सारी बातों पे एक एक करके डिस्कस करेंगे कौन से चैप्टर। हम यहाँ पे पूरा का पूरा hundred percent compleate syllabus live class में करने वाले हैं। ऐसा नहीं है कि कोई चैप्टर हम छोड़ देंगे, जैसे एनपीओ और फाइनल अकाउंट में ऑप्शन आता है तो ऐसा नहीं कि दोनों में से एक करके जाएंगे, हम पूरे के पूरे करके जाने वाले हैं, ठीक है। तो ये था हमारा पूरा सेमेस्टर वन का सिलेबस। होपफुली आपको ये समझ में आया हो। तो जितने भी बच्चे हैं यूट्यूब पे वीडियो आएगी आपके, और जो बच्चा लाइव क्लास एंजॉय करना चाहता है वो लाइव एनरोल भी कर सकता है, बहुत एक नॉमिनल फीस पे है। ज़्यादा अगर किसी को क्लासेस के बारे में पूछना है तो वो डिस्क्रिप्शन में लिंक गिवन है, उस पे जाके आप व्हाट्सअप करके पूछ सकते हो। यूट्यूब पे कुछ वीडियोस आ रही हैं, अभी तक जो भी वीडियो आ रही थी वो लास्ट ईयर की थी, अब मैं फ्रेश वीडियो भी बना के करंट सेशन के करंट पैटर्न पे डालना चालू करूंगा।
तो ये ओवरऑल हमारा क्या था सर, सेमेस्टर वन का सिलेबस। तो होपफुली आपको सारी बातें समझ में आ गया होगा सेमेस्टर वन में कैसे है। ये सिर्फ मैंने बेसिकली बात किया है आपका अकाउंट्स के लिए। तो अकाउंट्स का पूरा ए टू जेड सिलेबस है ये, आप इसको सही से अभी से तैयारी करिए, आपके एग्जाम दिसंबर में। लास्ट पॉइंट बताना भूल गया मैं, बुक कौन सा लेना है सर? बुक दो बुक होते हैं बेसिकली, एक होता है जे आर मोंगा इसके लिए, और दूसरा होता है हमारा बी के गोयल, बी के भूषण कुमार गोयल, भूषण कुमार गोयल, ठीक है ना। दो बुक है राइटर, आप मार्केट में खरीद सकते हैं। और अब जो नए बच्चे हैं वो एनईपी के अंदर है, तो एनईपी के अकॉर्डिंग वाला बुक खरीदें, ना कि पुराना। अब जो अदर यूनिवर्सिटी के बच्चे देख रहे हैं ना, थोड़ी सी वीडियो मैं ऐड ऑन करना चाहूंगा, दो मिनट का टाइम, एक मिनट का लूंगा। इसके अंदर कुछ एक चैप्टर्स जो है अदर यूनिवर्सिटी में एक्स्ट्रा होते हैं, जैसे आपका हायर परचेस एक्स्ट्रा होता है, जैसे रॉयल्टी अकाउंट एक्स्ट्रा होता है, जैसे डिसोल्यूशन एक्स्ट्रा होता है, और साथ के साथ जैसे कंसाइनमेंट एक्स्ट्रा होता है, जैसे जॉइंट वेंचर एक्स्ट्रा होता है। तीन चार चैप्टर, छोटे छोटे चैप्टर है, डिसोल्यूशन तो बड़ा है। तो वो चैप्टर आप अगर कोर्सेस लेते हैं तो वो चैप्टर ना हम अलग से रिकॉर्ड करके स्पेशली उन यूनिवर्सिटी के बच्चों के लिए दे देते हैं। ये सारी क्लासेस लाइव चलती है और बाकी जो एक्स्ट्रा चैप्टर होता है वो हम रिकॉर्ड करके प्रोवाइड कर देते हैं। तो होपफुली आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, अपने दोस्तों से शेयर करो कि क्या-क्या टॉपिक्स हैं पता चल जाए। मार्क्स वाइज भी मैंने डिटेल में बता दिया, प्योरली du के अकॉर्डिंग है। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट क्लास के अंदर, इसी तरीके से बने रहिए चैनल पे, और चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब भी कर लीजिए।